दोस्तों आज हम लोग Lenovo Company के authorized service center का review करने वाले हैं जिसको हमने 5 में से minus 5 नंबर दिया है हम बात कर रहे हैं पूझ जे enterprises की जो कि मद्ध प्रदेश की राजधानी भोपाल में MP नगर जोन वन में जोती complex में इस्थित है इस Pudge Enterprises में काम करने वाले लोग नहायती अकारत धूर्थ निठले और नो सिखिये हैं यदि आप लोग Lenovo का कोई भी equipment चाहे वो laptop हो चाहे वो mobile हो यदि इस Pudge Enterprises भोपाल में लेकर जाते हैं तो वो उसको कबाल करके देंगे पूरी तरीके से बरबाद करके देंगे और आपके पैसे भी खा जाएंगे दोस्तों देखे इन्होंने अपने कार्ट में mention करके रखा है Pudge Enterprises Authorized Service Center उपर Lenovo लिखा हुआ है हम भी इसी चक्कर में फसका है और अपना laptop इनके पास ले गए सर्विस कराने के लिए और इनकी एक नंबर की घटिया सर्विस रही है इन्होंने हमारी harddix खराब कर दी सोचिए 8000 रुपए यह देखे हमारा एक बिल है इस बिल में आप लोग देख सकते हैं यह Pudge यहां लिखा हुआ है देखे हैं और हमारी यह harddix भी खराब कर दिया हमने अपने laptop में एक SSD डलवाई 1200 GB की इन्होंने SSD डाल दी हमारे laptop में 200 GB की और internal harddix को external बना दिया हमको कोई दिक्कत नहीं थी लेकिन जब हम घर पे आये हैं और harddix को जैसे ही laptop पे हमने लगाया है laptop काम करना बंद कर दिया मतलब कि switch off हो गया हमने फिर से harddix को हटाई है फिर हमने laptop चलू किया है तो laptop चलू हुआ है लेकिन जैसे हम उसमें harddix लगा रहे हैं तो computer बंद हो जा रहा है हमारा laptop पूरी तरीके से shutdown हो जा रहा है हमने push enterprises में तुरंट phone करके बताया उन्होंने बोला कि आप दूसरे दिन अपनी harddix और laptop लेके आए हम उसको repair करके दे देंगे लेकिन दूसरे दिन जब हम लेके गए हैं अपनी harddix और laptop तो इन्होंने harddix अपने पास रख ली है repair करने के नाम से और 5-6 दिन इनमें विष्ट कर दिये और हमारी harddix repair करके नहीं दी बत सोची उसमें कुछ गड़वड ही नहीं थी और उन्होंने हमारे harddix को खराब कर दिया और जब हम harddix लेने गई इनके हां और बोल दिया कि यह दिखिए आपके harddix हो चुकी है और हम कुछ नहीं कर सकते हैं और हम पंदरा हजार रुपए का इन्होंने हमारा नुकसान कर दिया है मैं आप लोगों कि इस वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिस कर रहा हूं कि यह जो पूझ जिया enterprise का service center है यह एकदम original service center टाइप का दिखता है पर यह original service center मुझे नहीं लगता है क्योंकि original service center वाले इतने ग करना बिल्कुल नहीं आता है दोस्तों और आप लोगों को मैं यह बोल रहा हूं कि यदि आप लोगों के पास कोई लेनवो का equipment है चाहे वो laptop हो चाहे वो mobile हो आप इस पूझ इंटरप्राइजस में लेकर बिल्कुल भी मत जाएगा नहीं तो यह आपके equipment को पूरी तरीके से कबार करके देंगे और पैसे भी खा जाएंगे आप लोगों को मैं एक बात और बता देना चाहेता हूं कि लेनवो कंपिनी ने अगर पूझ इंटरप्राइजस जैसे सर्विस सेंटर खोल के रखे हैं तो आप बिल्कुल भी लेनवो कंपिनी का कोई भी equipment पर्चेस मत कीजे चाहे वो laptop हो चाहे वो mobile हो क्योंकि जब भी आपके laptop या mobile में कुछ भी गड़ड़ी होगी कुछ भी परिसानी आएगी तो यह लोग उस mobile या laptop की छोटी सी बिमारी को एक बड़ा cancer में convert करतेंगे और आपका जो लेनवो का equipment है चाहे वो mobile हो चाहे वो laptop हो वो कछड़ा का डब बाही बना के देंगे जिनका कोई use नहीं होगा जैसे कि अब हमारी hardix है इस hardix का कोई use नहीं है तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ एक छोटे यूट्यूबर की कि अकर एक कोई छोटा यूट्यूबर है तो उसे यह 8000 रुपए पे करने में कितनी दिक्कत होई होगी और ब भी नहीं repair हो पा रहा है वो भी हमारा backup में नहीं आ पाया है उन्होंने हमारी hardix खराब करके उसको भी खराब कर दिया सोचे उन्होंने कितना नुकसान किया है हमारा इसलिए मैं इस पूच्ज एंटरपाइस के लोगों को निहाईती अकारत धूद निठले और नौसिखिये बोल रहा हूँ क्योंकि इनसे कुछ नहीं आता है और यह duplicate service center है देखे दोस्तों इन्होंने अपने card में authorized service center लिखा हुआ है लेनवो company का पर ये लोग आपको local काम करा के ही देंगे कुल मिला के आप लोग अगर पैसे फसाते हैं किसी भी equipment की उपर तो वो आपके बरवाद ही होंगे और दोस्तों मैं आप लोगों को एक बात और बता देना चाहता हूँ कि इन्होंने अपना जो सोरूम बनाके रखा हुआ है लेनवो company का authorized service center का आप यहां पे जाएंगे तो आपको ऐसा ही लगेगा कि यह original में लेनवो company का authorized service center है पर ऐसा नहीं है क्योंकि authorized service center वाले इ लेकिन ये push enterprises जैसे authorized service center लोग आप लोग के पैसे भी खा जाएंगे आपके laptop को कबाड़ा भी कर देंगे equipment भी खराब कर देंगे और पैसे भी नहीं लोटा के देंगे यदि आप लोग भोपाल या भोपाल के आसपास के छित्र में रहते हैं तो push enterprises जो कि लेनवो company का authorized service center अप आपको बकरा समझ के हलाल करेंगे पूरे पैसे खा जाएंगे और equipment भी बना के नहीं देंगे तो इनके चक्कर में अगर आप भोपाल या आसपास रह रहे हैं तो बिल्कुल इनके चक्कर में ना पढ़िए आप जोती complex जो कि zone 1 MP नगर में भोपाल में हैं इनके आप बिल्क वो company का कोई equipment बिल्कुल purchase मत करिये आपकी equipment में कोई भी परिसानी आएगी तो ये लोग छोटी सी उस परिसानी को एक बड़ा क्ला इलाज cancer में convert करके देंगे जिससे कि आपका equipment कचड़े का डबा होगा जिसको दुबारा आप यूज नहीं कर पाएंगे और दोस्तों विश् मानिए जब भी आप लोग पुझ इंटरप्राइजस में अपना laptop बनवाने लेके जाएंगे तो ये लोग आपको बोलेंगे कि दो तीन घंटे में आएगा तुरंत बना के नहीं देंगे क्योंकि ये लोग बाहर से काम कराते हैं मतब लोकल काम कराते हैं लोकल की दुकानों जोनवन में जोती कॉंपलेक्स में हैं इनके चक्कर में बिल्कुल मत फसिये ये मुझे नहीं लगते हैं कि authorized service center लेनवो के हैं ये पुझ इंटरपाइजस जो कि भोपाल में हैं इन्होंने अपने service center में बढ़ा टिम टॉम करके रखा हैं आप जाएंगे तो ऐसा लगेगा क लोग को अपना laptop या फिर mobile कि और सामने से आप लोग इनके पास बनवाईएगा क्योंकि कोई भी service center वाला ये नहीं बोलता है कि आप 4 गंटे में आए 6 गंटे में आए या फिकल आए पुझ इंटरपाइजस वाले इसलिए ये बोलते हैं कि 2 गंटे में आए 4 गंटे में आप लोग पूच इंटरप्राइजस जैसे authorized service center जो कि लेनवो का बोल्ट है इनके चक्कर में मत फसीएगा दोस्तों हम तो चलिए आपको व्लॉग बना के बता दे रहे हैं ये वीडियो बना के बता दे रहे हैं कि इन्होंने हमारे साथ क्या किया है लेकिन कई सारे ऐसे लो बता होगा चलिए हम तो इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दे रहे हैं तो आप पूच इंटरपाइजस जैसे authorized service center जो कि लेनवो का बोल्ट है इनसे बचके रहे हैं आप लोग भारत के किसी भी राज में रहते हैं किसी भी सहर में रहते हैं यदि आप लोग इन जैसे authorized इस service center से ठगी का सिकार हुए हैं तो आप लोग हमारे comment section में comment करके जरूर बताएएगा हम इन पर वीडियो जरूर बनाएंगे इन लोग को बताना बहुत जरूरी है कि आप लोग जो ठगी करते हैं वो बिलकुल भी गलत है यदि आप लोग पैसे ले रहे हैं तो आपको work कर के देना होगा इन लोग को ये बताना भी बहुत जरूरी है ये ये नहीं कि आपने पैसे दे दी हैं और आपको service नहीं मिल रही है और विश्वास मानिये दोस्तों कि लेनवो के इस service center में जाके हमको तो लेनवो company से पूरा विश्वास ही उठ गया है और आप लोगों को भी मैं यही बोलना हूँ कि आपके छेतर में यदि लेनवो का कोई अच्छा service center नहीं है तो आप लोग लेनवो का कोई भी equipment purchase मत करिये क्योंकि जब भी आपके लेनवो की equipment में चाहे वो laptop हो चाहे वो mobile हो जब भी कुछ गड़वड़ी आएगी तो ये push enterprises जो कि अपने आपको authorized service center लेनवो का बोल रहे हैं इनके जैसे लोग आपके equipment को पूरा कवाड कंडम करके देंगे कवाड करके देंगे जिसका कोई use नहीं होगा पैसे भी आपके फस जाएंगे और आपको service भी अच्छी नहीं मिलेगी तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को सतर्क कर रहा यदि आप लोग अगर पैसे फसाना चाहते हैं अपने equipment को कवाड करना चाहते हैं तभी आप इनकी हाँ लेके जाए बलकि आप इनकी हाँ नहीं लेके जाएं दोस्तों ये मेरा personal review है जो कि मैंने push interfaces को 5 में से minus 5 नमबर दिया हुआ है तो दोस्तों last में मैं इतना ही कहना चाह कहता हूँ कि आप लोग सतर्क रहें सुरक्षित रहें और इस push interfaces जैसे लोगों से बचके रहें